ईवीएम के मसले का सवाल उठाया सैफ भाई ने, मैंने उस पर कल एक टिप्पणी की थी, कल भी किसी प्रसंग में वो बात आई थी। मैं संक्षेप में एक बात कहूँगा, जिस निर्वाचन व्यवस्था और जिस मशीन के जरिए उत्तर प्रदेश का जनादेश निकला है, उसी निर्वाचन व्यवस्था और मशीन के जरिए राजस्थान में अशोक गहलोत जी का जनादेश निकला और छत्तीसगढ़ में बघेल साहब का, भूपेश बघेल का निकला। मतलब पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी भी उसी से चुन के आई और भुवनेश्वर में नवीन बाबू भी उसी से चुन के आए।
जी
और अब अमरिंदर सिंह की विदाई उसी से हुई चन्नी की, और उसी से केजरीवाल जीत के आए।
अमिताभ जी अगर विपक्ष नहीं होगा सुनिए अमिताभ जी एक मैं एक छोटी सी बात जोड़ता हूँ
इसलिए ये सब तर्क का, ये सब ये बड़ा आ, मतलब गैर टिकाऊ तर्क हो गया।
सुनिए सुनिए एक छोटी सी बात अगर विपक्ष नहीं होगा सुनिए।
ठीक है, आगे बात आपके आगे सैफ खान, आगे आपको अवसर था, आप लगातार बोल ही रहे थे, अवसर था मित्र, आप रुक जाइए। लेकिन क्या इस बात पर गौर करने को आप तैयार नहीं कि आपने जितनों को, जितने आपसे अलग होकर गए, ममता बनर्जी आपसे अलग होकर गई क्योंकि वो डायनेस्टी में नहीं थी, तो एक सितारा बन गई विपक्ष का, सितारा बन गई। भारतीय जनता पार्टी की तमाम कोशिशों के बाद वो बंपर विक्ट्री करके दोबारा आई। शरद पवार आपसे अलग हुए, वो महाराष्ट्र में राजा है, आपकी बराबर की हैसियत के, बल्कि आपसे ज्यादा हैसियत में महाराष्ट्र में खड़े हैं। हिमंत बिस्वा सरमा आज असम चला रहे। सोचो तो, आपके मन मिजाज से जो अब वो दुनिया भारत बदल गया मित्र, अब भारत बदल गया है। आज की नई पीढ़ी कहां ऐसा राजत्व झेलेगी? नहीं, वो जमींदार जो शरद पवार ने एक बार ठीक कहा था कि कांग्रेस को, कांग्रेस उस बड़े जमींदार के माइंडसेट से नहीं निकलना चाहती जो कभी पुरखों में जमींदारी रही होगी, लेकिन आज जो नाती पोते हैं वो भी जमींदारी के उससे बाहर नहीं आना चाहते, हैंगओवर से। उनको पता ही नहीं खेती हवेली सब चली गई। मुझे याद है राजीव जी ने कहा था जब भारतीय जनता पार्टी के दो सांसद जीत के आए थे लोकसभा में, कहा था हमने इनकी, हमने इनका परिवार नियोजन कर दिया वाजपेयी की पार्टी का। आज जिस प्रदेश में जवाहरलाल नेहरू जन्मे का, का, कार्य का कार्य क्षेत्र रहा, जन्म क्षेत्र रहा, इंदिरा जी का रहा, उत्तर प्रदेश में, वहां आप दो सीट है और एक सीट भी उसमें प्रमोद तिवारी जी की बेटी की है। क्या इस पर चिंता नहीं होना चाहिए? जाऊं जाऊं तो खूब करो भैया, लेकिन इस पर भी तो सोचो। सीताराम केसरी के कार्यकाल में 120 सीट आई थी। कांग्रेस के लोगों ने कहा गांधी परिवार को लाओ, सीताराम केसरी ने पार्टी नाश कर दी, डुबो दी। फिर यह हुआ अभिषेक जी कि सीताराम केसरी का 24 अकबर रोड पार्टी मुख्यालय के ग्राउंड में हम लोगों की उपस्थिति में धोती फाड़ दी गई, धोती फाड़ दी गई, क्या नेम प्लेट उखाड़ दी गई 120 पे लोकसभा में। आज कितने हैं? चवालीस, चवालीस।
जिंदाबाद का नारा लगाना अलग बात है और जनता के मन के साथ चलना अलग बात है। इसी भारतीय जनता पार्टी जिसके पास बड़ा संगठन है, नेतृत्व की बड़ी एक लाइन है, मैं अखिलेश यादव को इस बात के लिए ज़रूर बधाई देता हूँ। ताकत से चुनाव लड़ा, पार्टी का वोट बैंक वहाँ तक ले आए जितना सरकार जब बनाई थी बारह में तब भी नहीं आया था, और सीटें भी अच्छी पाई। मैंने कल कहा था, मैं मैं कभी अपना तराजू इधर उधर नहीं झुकाता, वो दूसरे लोग होंगे, क्योंकि मुझे किसी से मांगने नहीं जाना। मैंने कहा था कि अखिलेश यादव ने आज जो सब, जो उनका गणित, जो उनके पास संख्या है, वो संख्या अगर मैं अर्थमेटिक में के हिसाब से देखूँ, एक फार्मूले के तहत फिट करूँ और ये कहूँ कि अगर आज ही चुनाव हो जाता लोकसभा का तो एसपी प्लस कितनी सीट पाती और बीजेपी प्लस यानी अलायंस कितने पाता। तो मेरे फार्मूले ने जवाब दिया कि सत्तावन सीटें आती बीजेपी प्लस को और तेईस सीटें आती अखिलेश प्लस को। ये छोटी उपलब्धि है क्या? ये तो सोचना पड़ेगा। उत्तर प्रदेश बाइपोलर हो गया, भाजपा और सपा में अंतर है, काफी बड़ा अंतर है, वोट बैंक का, सीटों का बहुत बड़ा अंतर है, लेकिन फिर भी अखिलेश यादव ने बाइपोलर तो कर दिया चुनाव उत्तर प्रदेश। तीसरा तो खंबा नहीं लगा कोई, दो खंबे छोटे बड़े हो सकते हैं लेकिन थे दो ही। और मुझे याद नहीं आता अभिषेक बाबू कि मैंने अपने जीवन काल में उत्तर प्रदेश जैसा सबसे बड़ा सूबा कभी बाइपोलर देखा हो। यहाँ ढेर नेता हमेशा रहे, ये पहली बार है। मुलायम सिंह जी के समय में कभी बाइपोलर नहीं हो पाया ना, कल्याण सिंह जी के समय में नहीं हो पाया, तीन तेरह रहे लोग। लेकिन अब इसका क्रेडिट तो फिर भाजपा और सपा को ही जाएगा कि बाइपोलर हो गई उत्तर प्रदेश की राजनीति, बसपा समाप्त प्राय हो गई, दिया बाती करने वाला कोई नहीं। अगर वो आज आज उमाशंकर पार्टी छोड़ दें तो बसपा के घर में कोई दिया बत्ती करने वाला है क्या? नहीं। वो ये वो पार्टी है जिसने चार बार हुकूमत की उत्तर प्रदेश में। तो इसकी तो समय इस तरह तो सोचना पड़ेगा ना कि लोग बदल रहे हैं, उनका चिंतन बदल रहा है। हर बात पर भारतीय जनता पार्टी की आलोचना करने से काम नहीं चलेगा। और तर्क के विरुद्ध तो उतना ही प्रामाणिक तर्क लाइए जिसमें उतनी ही शुचिता हो। कोई विधायक, कोई सांसद, किसी राज्य का विधायक, किसी राज्य का सांसद राहुल गांधी के बराबर आप खड़ा कर दोगे उसको?
नहीं। और ममता बनर्जी के लिए एक बात ज़रूर कहूँगा, ममता जी जिस परिवारवाद के विरुद्ध आप गई थी, आपने अपने भतीजे को भी बढ़ाना शुरू कर दिया। रास्ता वही चलोगे क्या? बीजू बाबू के बाद नवीन बाबू, ये ठीक नहीं। नई फ़सल, नए लोग, नए कार्यकर्ता, नया खून, वो लोग प्राण देते हैं ज़मीन पर, तब पार्टियाँ खड़ी होती हैं। नेताओं को लगता है वो अकेले दम जिता लाए, हम लाए हैं तूफ़ान से कश्ती निकाल के। ना जी ना, ये कार्यकर्ता है जो कश्ती निकाल कर लाता है। हज़ारों लाखों लोग तपस्या करते हैं, तब संगठन खड़ा होता है। भाजपा का आज का ये संगठन क्या जो दस बड़े चेहरे हैं वही रहे नहीं, पीढ़ियों से हज़ारों लाखों लोगों ने तपस्या की, तब जाके आप इतना बड़ा संगठन बना पाते हैं। कांग्रेस आत्मचिंतन करने को तैयार नहीं, वो तर्क पर तर्क करने को तैयार है। तर्क में जीत भी जाओगे तो चुनाव में नहीं जीतोगे। चुनाव जीतने की रास्ता रास्ता खोजो भैया। जब प्रियंका जी से पूछा गया कि आप कांग्रेस का चेहरा कौन है उत्तर प्रदेश में, तो उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा था, मेरे अलावा कोई और दिखता है क्या आपको? मैं ही हूँ ऑफ कोर्स। तो जब चेहरा मैं हूँ और सजा मिलेगी नोएडा यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष को। और यही बात जयंत चौधरी पर लागू करता हूँ। मुझे अच्छी बात लगी, अखिलेश यादव ने अपने हर कार्यकर्ता को बधाई दी है कि खूब लड़े, अच्छा लड़े, आगे और लड़ेंगे। हताशा निराशा की बात नहीं, अच्छी बात है। जयंत बाबू ने सब जिबह कर दिया, बोले सब भूतपूर्व। अब वो जो लेटर हेड छपा के रखे उसका क्या करें? बरसात भी नहीं कि नाव चला ले पानी में, है क्या करेंगे? जयंत चौधरी को ज़िम्मेदारी नहीं। मुझसे लोगों ने कहा कि आपने उत्तर प्रदेश के चुनाव की विजय का श्रेय योगी आदित्यनाथ को दिया। मैंने हां दिया, सोच समझ कर दिया। बोले क्यों? राष्ट्रीय नेतृत्व भी था। मैंने था, है, लेकिन अगर भाजपा नहीं जीतती तो, तो असफलता का ठीकरा योगी आदित्यनाथ के माथे फूटता ना, इसलिए विजय पर पहला हक उनका है। समाजवादी पार्टी का ये जो प्रदर्शन है, इसका credit goes to Akhilesh Yadav. और यही सिद्धांत मैं मायावती और कांग्रेस पर लागू करता हूँ। टॉप लीडरशिप को ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए, और अगर ज़िम्मेदारी लेने का मतलब दूसरे से कुर्सी ले लेना है तो आपकी ज़िम्मेदारी लेने का मतलब ये नहीं हो सकता कि हमने एक बार बोल दिया ना हम ज़िम्मेदारी लेते हैं, दैट्स ऑल. ये नहीं होना चाहिए। नपना एक रखिए, पुरस्कार और सजा के लिए एक नपना इस्तेमाल होना चाहिए, वो सब पर लागू हो, ऊपर से लेकर नीचे और नीचे से लेकर ऊपर।
अब उत्तर चाहिए। ब्रॉट you bye Kesari मरहम एवं तैलम, वर्षों से दर्द पे सबसे ज्यादा असरदार। And Prayag PTMT bath fittings and accessories, quality बेमिसाल, लिख के ले लो।